सो कैसे हैं आप लोग? आज हम फिर मिल रहे हैं एक नई वीडियो में और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा टीमेरियो HBX की। ये गाड़ी राइवल करती है महिंद्रा के U V N X T के साथ और इग्निस के साथ। ये गाड़ी बनी है अल्फ़ा आर्किटेक्चर प्लेटफॉर्म पे। इस गाड़ी को जिनेवा मोटो एक्सपो 2019 में शो किया गया था और ऑटो एक्सपो 2020 में भी शो किया गया था। सो, हम इस गाड़ी के फीचर्स, इसके डायमेंशंस, इसके एक्सटीरियर इंटीरियर्स के ऊपर बात करेंगे। ये गाड़ी कब लॉन्च होने वाली है और कितने तक की हो सकती है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी डायमेंशंस की। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये है इसकी डायमेंशंस इग्निस के कंपैरिजन में। सो हमें इग्निस में 180 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है, जबकि हमें HBX में एट वन एट्टी फाइव एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। साथ ही में इग्निस में हमें 260 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, जबकि HBX में हमें 275 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। और इसके साथ ही ये गाड़ी दोनों का अगर मैं कंपेयर करूँ तो काफ़ी बड़ी है इग्निस के कंपैरिजन में। अब अगर आप देख सकते हैं तो फिर इसके अंदर हमें के के साथ कंपैरिजन दिखने को मिल रहा है। सो के हमें फाइव टू सिक्स सीटर दोनों ऑप्शंस में मिल जाती है, जबकि HBX हमें सिर्फ फाइव सीटर ऑप्शन में मिलती है। के के अंदर 170 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस है और 243 लीटर की बूट स्पेस है, जो कि HBX से कम है। सो, अब हम बात करते हैं इसके एक्सटीरियर की। तो इसके एक्सटीरियर पे हमें इम्पैक्ट 2.0 डिज़ाइन लैंग्वेज का यूज़ दिखाई देता है। ये चीज़ टाटा अपनी हर गाड़ी में लगभग यूज़ करती है। अब अगर मैं बात करूँ इसके एक्सटीरियर डिज़ाइन की, तो इसके एक्सटीरियर में हमें फ्रंट में मिल जाएगा पियानो ब्लैक फिनिश के साथ टाटा की सिग्नेचर ग्रिल, और इसके साथ ही हमें मिलेगा इंटीग्रेटेड ड्यूअल फंक्शन लाइट, जो कि एक डीआरएल और टर्न इंडिकेटर दोनों की तरह काम करेगा। और उसके नीचे हमें मिल जाएगा हेलोजन बल्ब हेडलाइट और साथ में एक मैसिव स्कफ प्लेट और फुल बॉडी क्लैडिंग और वीड्स आर्चेस क्लैडिंग भी हमें इस गाड़ी में मिलेगी। साथ में साइड स्कर्टिंग भी मिल जाएगी। और इसके साथ ही हमें इस गाड़ी के अंदर मिलेगा 15 इंच के dual tone diamond cut wheels, ORVM, sunroof और ड्यूअल टोन फिनिश के साथ मिलेंगी ये गाड़ी हमें, जो कि रूफ और बॉडी के साथ बहुत ही अच्छी दिखती है। इसके साथ ही हमें इसके अंदर मिलेगा स्पॉइलर। और इसके रियर की बात करूँ तो रियर में हमें मिलेगा tri arrow shaped LED tail lamps और काफ़ी सारे शार्प कट्स के साथ इस गाड़ी का लुक काफ़ी अमेजिंग हो जाएगा। इसके अंदर हमें रियर में रियर कैमरा भी मिलेगा और बिग स्कफ प्लेट भी मिलेगी। बात करते हैं इसके इंटीरियर और फीचर्स की। सो इस गाड़ी के अंदर हमें मिलेगा एक dash top mounted touch screen infotainment system, काफ़ी बड़े एसी वेंट्स जिसके साथ हमें कॉन्ट्रास्टिंग सराउंड्स भी मिल जाएगा। स्टीयरिंग व्हील मिलेगा कुछ ईस्टर एग्स के साथ, लाइक एक राइनो की आपको फ़ोटो दिख सकती है, उस पर एक पिक्चर दिख सकता है, जो कि आपको सीट पे भी और डिफॉगर पे भी देखने को मिलेगा। साथ ही में हमें इसके अंदर जो मिला है वो है फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील और जो फीचर्स इसके साथ मिल रहे हैं वो हैं cruise control, voice command control, audio and Bluetooth control. इसके साथ ही इस गाड़ी के अंदर हमें मिलेगा सेवन डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि हमें हैरियर और अल्ट्रॉस में भी मिलता है। इनसाइड डोर हैंडल एकदम पियानो ब्लैक फिनिश के साथ मिलेगा। साथ ही में फैब्रिक फिनिश मिलेगी डोर्स पे, और डोर्स पे हमें मिलेगा बॉटल होल्डर और फ्रंट डोर पे हमें मिलेगा umbrella holder. Fits and finish quality की बात करूँ तो काफ़ी अमेजिंग क्वालिटी के साथ ये गाड़ी का लुक भी काफ़ी अमेजिंग हो जाता है। इसके इंटीरियर की क्वालिटी एकदम लग्जरियस है और साथ ही में काफ़ी अच्छी स्पेशियस कैबिन है, जिसमें काफ़ी अच्छे से और काफ़ी कंफर्टेबली लोग बैठ सकते हैं। और साथ ही इसके अंदर हमें मिलेगा क्रूज़ कंट्रोल के साथ सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम, जो कि मैं बोल चुका हूँ। और इसके साथ ही हमें मिलेंगे फोर स्पीकर और फोर ट्विटर के साथ हरमन कार्डन सिस्टम, जो कि काफ़ी अच्छा ऑडियो सिस्टम है। साथ ही में हमें इसके अंदर मिलेगा auto AC control through infotainment system, मतलब हम इंफोटेनमेंट सिस्टम के थ्रू भी एसी को कंट्रोल कर सकते हैं और चाहे तो हम मैनुअली भी एसी को कंट्रोल कर सकते हैं। Power foldable O R V M, fifteen inch के alloy wheels, cool glove box, rear wiper, front and rear adjustable headrest और इसके साथ ही front and rear twelve volt का सॉकेट चार्जिंग के लिए, और हमें रियर में भी आर्मरेस्ट इस बार दिया गया है। इस गाड़ी के अंदर तीन ड्राइव मोड है, इको, सिटी एंड स्पोर्ट्स। अगर आपको इको में ट्रैवल करना है, आपको माइलेज चाहिए तो आप इको में ट्रैवल करेंगे। साथ ही में आपको पावर और माइलेज दोनों चाहिए तो आप सिटी में ट्रैवल करेंगे, और अगर आपको पावर चाहिए मैक्सिमम तो आप स्पोर्ट्स में ट्रैवल करेंगे। इसके अंदर सेफ्टी फ़ीचर्स भी काफ़ी बेस्ट डाले गए हैं, काफ़ी अच्छे सेफ्टी फ़ीचर्स है और जो ग्लोबल टेस्ट है उसमें इस गाड़ी को फोर टू फाइव स्टार्स मिल जाएंगे। इस गाड़ी में हमें मिलता है सेफ्टी फ़ीचर्स में A B S with E B D, follow me headlamps, दो airbags, front seat pretensioner, rear parking sensor with camera, rear defogger, central locking, ISOFIX child seat, rear washer and wiper and front fog lamps. So अगर मैं अब इस गाड़ी की ड्राइव की बात करूं, सो आप लोग देख सकते हैं इस गाड़ी के जो ड्राइव है वो काफ़ी अमेजिंग होगी इतने सारे फीचर्स के साथ, और काफ़ी ईज़ के साथ आप इस गाड़ी को ड्राइव कर पाएंगे। काफ़ी सारे डिफरेंट मोड्स भी दिए गए हैं। हम इस गाड़ी के इंजन ऑप्शन के बारे में बात करते हैं तो इस गाड़ी में हमें एक सिंगल इंजन ऑप्शन मिलेगा जो कि होगा 1.2 लीटर 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन, जो कि एक रेवेट्रॉन इंजन होगा। ये एक 1199 सीसी का इंजन है जो कि 84 bhp की पावर प्रोड्यूस करेगा और 113 Nm का टॉर्क। ये हमें 5 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशन के साथ मिल जाएगा। और जो इसकी क्लेम्ड माइलेज है वो है 21 K M P L compare to Ignis.
सो, अब हम इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात करते हैं। सो, आप लोग अपनी स्क्रीन पे सारे वेरिएंट्स के साथ उनकी प्राइसिंग देख सकते हैं कि ये सारे वेरिएंट्स किन किन प्राइस में आपको मिल जाएंगी। अब अगर मैं इस गाड़ी के लॉन्च की बात करूं तो ये गाड़ी अप्रॉक्सीमेटली अप्रैल के स्टार्टिंग में लॉन्च कर दी जाएगी और ये मार्केट के अंदर अप्रैल के एंड तक मार्केट में आ जाएगी। सो, आपको ये गाड़ी कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन को मिस आउट ना करें।